बिहार विधानसभा चुनाव में कड़े मुकाबले के बाद आखिरकार एनडीए की नैया तो पार हो गई। 125 सीटों के साथ एक बार एनडीए की सरकार बननी तय हो गई है। लेकिन बिहार चुनाव में कई ऐसी सीटें रहीं जहां मुकाबला न सिर्फ दिलचस्प था, बल्कि काफी करीबी का रहा। नालंदा जिला के हिलसा विधानसभा सीट से जेडीयू ने महज 12 वोटों से जीत दर्ज की तो आरजेडी के पराजित उम्मीदवार शक्ति यादव ने धांधली का आरोप लगाया। जेडीयू ने हिलसा विधानसभा सीट से आरजेडी को महज 12 वोटों से हराया। जेडीयू के कृष्णमुरारी शरण उर्फ प्रेम मुखिया को 61,848 वोट मिले, जबकि राजद उम्मीदवार अत्री मुनि उर्फ शक्ति सिंह यादव को 61,836 वोट मिले। यानी इन दोनों प्रत्याशियों के बीच जीत हार का फासला सिर्फ 12 वोट का ही रहा। इस सीट का रिजल्ट देर रात आया। आरजेडी ने हिलसा सीट पर धांधली का आरोप लगाया है।
बताइए क्या मामला हुआ है?
इकतीस राउंड और नौ बूथों की गिनती समाप्त के बाद पाँच सौ उनचास मत से हम बढ़त में थे। पोस्टल बैलेट में सत्रह मतों से हम आगे थे, ऐसा एजेंट का रिपोर्ट था और उनके अधिकारी का। सारे लोग चले गए उठ करके, लेकिन एक घंटे के बाद एक बड़े अधिकारी का फोन आता है किसी के मोबाइल पे, सरकार के इशारों पे। एक घंटे के बाद फिर फिर जो है सक्रिय होते हैं लोग और एकाएक आधा वक्त है कि रिकाउंटिंग किया जाए। ये रिकाउंटिंग मैंने वो मांगते हैं रिकाउंटिंग, और वो रिकाउंटिंग मांगते हैं, लेकिन एक घंटे के बाद फिर पता चलता है कि आप तो बारह मतों से आप हार गए। हमें थोड़ा लगा कि आश्चर्य लगा कि ऐसा कैसे हुआ, तो हमने कहा कि इसकी पुनर्गणना होना चाहिए, हम सेटिस्फाइड नहीं हैं। अब बड़ा क्लोज फाइट है, जब फाइट जब क्लोज है, दस और बारह मतों से जब हम पीछे हट रहे हैं, चल रहे हैं, हम अगर आपसे मांग कर रहे हैं, आर्गूमेंट कर रहे हैं, तो ये धर्म बनता है आरओ का, ये निश्चित तौर से सहमति लेकर के इलेक्शन कमीशन से पुनः मतदान, इनका मतगणना कराए और हमको सेटिस्फाइड करे। इसमें कोई जाता नहीं है, मशीन है, मशीन में ऑलरेडी है सब कुछ। तो कहीं ना कहीं ये बिल्कुल साजिश के तहत कि तो गिरती हुई आभा बर्दाश्त नहीं हो चुकी थी। उबाऊ और थकाऊ से तो बिहार की जनता त्रस्त हो ही चुकी थी, लेकिन उनके लगा कि ये हमारे माथे पे इतना बड़ा बोझ जो कहीं ना कहीं हमारे जिले की मिट्टी ही इनके जमीन के तरह से खिसक रही थी, तो थोड़ा आहत भी थे और भयाक्रांत भी थे। तो कई तरह के भयाक्रांत होकर करके निश्चित तौर पर उन्होंने एक्शन लिया है और इसमें कहीं न कहीं एक कंस्पिरेसी है और कहीं न कहीं सत्ता संरक्षित कृत्य है। तो हम लोग तो मांग किया, अगर मांग स्वीकारते हैं तो लोकतंत्र है, पर आप इलेक्ट्रल डेमोक्रेसी में आदमी हारता और जीतता है, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है। कोई भी एक हारता है, कोई एक जीतता है। पर जबरन इस तरह का दबाव से, इस तरह का साजिश के तहत अगर किसी को आप हराते हैं, लोकतंत्र की हत्या करते हैं, तो यह हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए कहीं से उचित नहीं है। ऐसा नहीं है कि ऐसे करने वाले लोग हर दिन महफूज नहीं रहते, ऐसा नहीं होता। हम लोग भी लगभग लंबे समय से प्रवक्ता का काम करते हैं, एमएलए तो बाद में बने, फिर वही काम करने के लिए चले जाएंगे। तो ऐसा भी नहीं है कि इन लोगों को भी बख्शा जाएगा जिन लोगों ने पाप किया है, पाप की भागी भी बनेंगे। आप गलत कोई भी करेगा, कानून जो भी तोड़ेगा उसको सजा मिलेगी, कानून की सजा। तो ये कहीं ना कहीं हम तो यहाँ मान रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारे साथ साजिश हो रही है। तो साजिश हो रही है, अगर आप हमको मांग थोड़ा सा, एक उदाहरण नहीं है, बगल में आप देख लीजिए जहानाबाद में पार्लियामेंट में भी हुआ, एक हजार से था, हमारा तो भैया बारह मत से है। आप उदाहरण एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ ना, एग्जाम्पल बगल में जहानाबाद में पार्लियामेंट के चुनाव में एक हजार नौ सौ मत के अंतर में मतगणना द्वारे हुए, और यहाँ तो दस और बारह मत है। कितना डिफरेंसेज है, कितनी असंतोष है। जो एक घंटा पहले जीत जाता हो, जीत की खबर आते हो, लोग बधाई देते हैं, और फिर उनके सामने एक ऐसा दृश्य आता है, परिदृश्य आता है जो कहीं ना कहीं एक अचंभा करता है। तो हमें लगता है कि इसमें कंस्पिरेसी है शासन की, शासन में उच्चस्थ पदों पर एक अन्य मार्ग में बैठे लोगों की, जिन लोगों ने बैठ कर करके इस तरह की कंस्पिरेसी किया है। तो ऊपर वाला तो हिसाब किताब कर ही रहे हैं, आप देखेंगे सब कुछ हो।
न्याय में नहीं मिला तो फिर कहाँ जाएंगे?
देखिए, हम लोग न्याय नहीं मिलेगा तो न्याय नहीं मिलेगा तो फिर देखा जाएगा जो हमारा और अगला जो कदम हो सकता है हम अपना करेंगे। पर इतना बात जान लीजिए कि जिसको हरा दिए जाते हैं ना, वो कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट में पाँच साल बीत जाते हैं और पाँच साल बीत जाने से फिर चुनाव आते हैं। एक आध एग्जाम्पल बताइए ना, छः महीना, चार महीना, तीन महीना शेष बचता है तब उसके इंसाफ आते हैं। जब इंसाफ आप समझते तो इंसाफ आने के बाद उसका क्या असर होता है, उसका कोई आज तक कंपनसेशन नहीं हुआ है। यही तो है, इसका कोई कंपनसेशन नहीं होता है। बहुत होता है तो ऐसे अधिकारी चुनाव में हटा दिए जाते हैं जो इस तरह के कृत्य करते हैं। लेकिन फिर भी हमारा मानना है कि हम सेटिस्फाइड नहीं हैं शासन को, जिसमें अधिकारी को, मैं शासन को क्या कहूँ, अधिकारी को जो आरओ है, इलेक्शन कमीशन से मैं आग्रह करूँगा, हमने श्रीनिवा-, हमने श्रीनिवासन जी से, सीईओ से ही बात किया कि आप इसको देखें, आप सेटिस्फाइड करें, हमारा ये राइट है, ये वायलेट हो रहा है कहीं ना कहीं, तो आप इस पर कहीं ना कहीं संज्ञान लें। अब आरओ इसमें क्या लिखित देते हैं, नहीं देते हैं, डीएम आरओ पे छोड़े हुए हैं और सीओ अपनी बात को सुन रहे हैं, देख रहे हैं क्या कर सकते हैं। हमारा मानना है कि हमारे साथ अनजस्टिस है।
2015 के विधानसभा चुनाव में यहां से राजद के शक्ति सिंह यादव ने लोजपा की दीपिका कुमारी को छब्बीस वोटों के अंतर से हरा दिया था। 2010 में यहां से जेडीयू की उषा सिन्हा जीती थी। हिलसा विधानसभा सीट बिहार के नालंदा जिले का हिस्सा है। यहां अब तक कुल 14 बार विधानसभा चुनाव हुआ है, जिसमें से इस सीट पर सबसे ज़्यादा तीन बार जेडीयू और कांग्रेस और दो बार जनसंघ के प्रत्याशी विधायक रह चुके हैं। इसी तरह बरबीघा निर्वाचन क्षेत्र में जेडीयू के सुदर्शन कुमार ने कांग्रेस के गजानन शाही को महज 113 वोटों से हराया, जबकि भोरे निर्वाचन क्षेत्र में उम्मीदवारों के बीच जीत हार का फासला महज चार सौ बासठ वोटों का रहा। तो डेहरी में आरजेडी के फतेह बहादुर ने भाजपा के सत्यनारायण सिंह को चार सौ चौंसठ वोटों से मात दी। khulasa के लिए श्रुति प्रिया के साथ नालंदा से शिव कुमार की रिपोर्ट।